दोस्तों आज के समाई में अगर सबसे अच्छा किसी फिल्ले में कैरियर है तो वो है खेल में आप किसी भी खेल के अगर पलियर बन गए तो आप अपने जीवन में वो सारी चीजे पा सकते हैं जो आप सपनों में देखा करते थे यही करन है कि आज हर बच्चे खेल से जोड़ना चाहते हैं और खेलाडी बनना चाहते हैं ऐसे में बिहार के बच्चे दूगिना में पर जाते हैं कि आखिर हम खेल सीखे तो कहां सीखे कहां पर जाकर ट्रेनिंग लें क्योंकि ज़्यादा तर बच्चों को यही नहीं मालूम है कि बिहार में भी खेल सीखने के लिए बहुत सारे एस्कूल और ट्रेनिंग सेंटर मुझूद है तो दोस्तों आपको जानकर खुसी होगी कि हमारे बिहार में भी बहुत सारे एस्कूल और ट्रेनिंग सेंटर है जहां से आप हर परकार के खेल का ट्रेनिंग लेकर एक महान खिलाडी बन सकते हैं यहां से अगर आप ट्रेनिंग लेते हैं तो चलिए दोस्तो आज की इस बीडियों में हम जाने लेते हैं बिहार के ओदफ ऐस्पोर्ट एस्कूल जो आपके सपने को सکार कर सकता है तो दोस्तो इस लिश्built में पहला अस्थान पे है एस्कूल एस्पोर्ट बिहार दोस्तों यहाँ स्कूर बहुत ही अच्छा माहल पराद करता है खेल के लिए यहाँ पर बहुत सारे खेल का ट्रेणिंग दिया जाता है यहाँ से आप फूटबॉल, हौकी, बॉक्सिंग, बास्केटबॉल, बैडमिंटन, तीरंदाजी, केबल टेनिस, एथलेटिक्स, एसकेटिंग, टाइवांडो जैसे बहुत सारे खेल का परसिक छर्म ले सकते हैं और इन खेलों में अपना कैरियर बना सकते हैं दोस्तो यह ट्रेनिंग एसकूल सहना और पढ़ना में है, अगर आप इस एसकूल से ट्रेनिंग लेना चाहते हैं, तो आप इस नम्मर पे संपर करें और अपना ट्रेनिंग यहाँ पर बुक करें इसके बाद दो नम्मर पे हैं किर्केट एकेडमियों बिहार दोस्तो यह एकेडमिय बिहार का काफी जाना माना एकेडमिय है, जो किर्केट का ट्रेनिंग देता है, यहाँ पे आपको सिर्फ किर्केट का ही ट्रेनिंग मीरेगा बिहार का सबसे बाद किर्केट एकेडम मैनुल हक एकेडम में आपको ट्रेनिंग दिलाता है, यह तो अगर आप इस ट्रेनिंग से जुड़ते हैं, तो आपकी ट्रेनिंग एकेडमिय की अस्थापना हुआ था, लगभग यह एकेडमिय बाईस साल पुराना है, और इसकी फ 15 सा रुपिया देना पड़ता है, इसके बाद हर मंथ 5 सा रुपिया रगेगा, बागी के और अच्छी जानकारी के लिए आप इस नमर बे कंटेंट कर सकते हैं, इस एकेडमिय के बाद बिहार के टॉप एस्पोर्ट एकेडमिय के लिस्ट में तीन नमर बे है, बिहार पड़ी में डाइडेक्ट इंट्री कर सकते हैं, इसकी सबसे बड़ी खासियत यह हैं दोस्तों कि यह एकेडमिय पातली पुत्र एस्पोर्ट कंप्लेक्स में ट्रीनिंग देता है, जो पटना पाइलट्स का होम ग्राउंड है, यह वहीं ग्राउंड है दोस्तों, जहां पर 20 की प्रता महिला वर्ल्ड कॉप खेला गया था, तो यहां एकेडमिय आपके भविश्य को बदल सकता है, और आपको इंटरनेशनल लेबल का पलेयर बना सकता है, वैसे तो इस एकेडमिय का ब्रांच पूरे बिहार के बड़े-बड़े 15 सहरों में है, लेकि मैं आपको रिक दोश्तों यह आपएडमिय के लिस्टमें चार हमते हैं कायप एकेडमिय है, इसका पूरा ना में ककेड़ अकेडमी औपथांस, दोस्तों यह एकेडमिय बिहार में नहीं, बलके पूरे भारत में बहुत बर्सीध है, यह भारत के लंग हर बड़े सिटी में मौझूद है, जो भारत के बहुत ही प्रसित की केटर इर्फान पठान और यूसुफ पठान द्वारा और नाइज किया जाता है तो आप समझ सकते हैं कि इस एकेडमी का क्या भाईलू है इस एकेडमी से अगर आप जूरते हैं तो भी आपको काफी चांस है कि आप इंटरनेशनल की केट पलियर बन सकते हैं यह एकेडमी का ट्रेनिंग सेंटर भी दोस्तों बहुत ही अच्छा है इसकी ट्रेनिंग जग जीवन स्टेडियम में होता है जो बिहार का एक जाना मारा किरकेट स्टेडियम है यहाँ पर ट्रेनिंग लेने के लिए आप इस नमर पे कर देंट करें इस एकेडमी के बाद बिहार के एस्पोर्ट एकेडमी के लिस्ट में पांच नमर पे हैं MS Dhoni किरकेट एकेडमी दोस्तों इस एकेडमी का नाम MS Dhoni है तो इसका मतलब यह नहीं कि MS Dhoni इसे और्णाइज करते हैं लेकिन हाँ इस एकेडमी के मेंटर MS Dhoni जरूर है अगर आपका प्रतासन अच्छा रहा तो आपको MS Dhoni से मिलने का मौका जरूर मिल सकता है और उनसे ट्रेनिंग लेने का भी चांस मिल सकता है इस एकेडमी से भी अगर आप ट्रेनिंग लेते हैं तो काफी चांस है कि आप इंटरनेशनल लेवल के पलेयर बन जाएं यह एकेडमी भी दोस्तों पूरे भारत के बड़े बड़े सीटी में मौझूद हैं लेकिन बिहार में यह एकेडमी राजबंसी नगर पत्ना में है यहां से ट्रेनिंग लेने के लिए आप इस नमर पे कांटेक्ट करें इसके बाद बिहार के टॉप एस्पोर्ट एकेडमी के लिश्ट में छे नमर पे है केपर एस्पोर्ट कलब दोस्तों यह एकेडमी भी बहुत ही अच्छा है जो दानापूर पत्ना में है इस एकेडमी में किर्केट, स्वीमिंग, टेनिस, बास्केट बॉल तथा जूंबा की ट्रेनिंग दिया जाता है यहां का माहल भी बहुत ही अच्छा है तथा कोच भी बहुत ही परसिक्षित है यहां से ट्रेनिंग लेने के लिए आप इस नमर पे कंटेक्ट करें इसके बाद भी हार के Top Sports Academy के लिस्ट पे शाट नमर पे है पातना High School किर्केट ट्रेनिंग सेंटर दोस्तों यहां भी एक बहुत ही अच्छा ट्रेनिंग सेंटर है यहां पर किर्केट का ट्रेनिंग दिया जाता है इस academy में बच्चों से लेकर बॉडों तक का training दिया जाता है तथा यहाँ पर boys और girls के लिए अलग-अलग training classes है यहाँ से training लेने के लिए आप इस नमर पे content करें इसके बाद भी हार की top sports academy के list में 8 नमर पे हैं DMS cricket academy दोस्तो इस academy में भी cricket का ही training दिया जाता है तथा यह academy भुलवारी चारी पटना में है दोस्तो हाला कि यह academy अभी नया है लेकिन यह academy गजब का है यहाँ पर आपको international कोई से द्वारा training दिया जाता है और कापी अच्छे अच्छे trainer यहाँ पे मौजूद है मैं आपको recommend करूँगा कि दोस्तो आप अगर इस इलाके के हैं तो आप इसी training center से training लें यहाँ पर training लेने के लिए आप इस नमा पे content कर सकते हैं इस academy के बाद भिहार के top sports academy के list में 9 नमर पे है YCC cricket academy दोस्तो यह academy भी घजब का academy है यहाँ पर भी आप cricket में training ले सकते हैं यहाँ मीठापूर पत्ना में यहाँ पर भी training काफी अच्छी तरीके से दिया जाता है और आपको माहौल दिया जाता है समय समय पर आपको tournament में भी सामिल कराया जाता है यहाँ पूरे पत्ना का काफी जाना माना और लोग के पीरे academy है यहाँ से training लेने के लिए आप इस नमर पे connect करें इस academy के बाद बिहां के top sports academy के list में 10 नमर पे है और Royal Kabaddy League जैसा कि नाम से ही बता लग जाता है कि यहाँ एक Kabaddy training academy है दोस्तों यहाँ academy Kabaddy के लिए इतना famous है कि यहाँ पर दूसरे state के बच्चे भी training के लिए आते हैं अगर आप अपना career Kabaddy में बनाना चाहते हैं तो मैं आपको इसी academy में recommend करूँगा कि आप यहीं से आप training लिए यह academy plus गंज जहानाबाद में यहाँ से आप training लेने के लिए आप इस नम्मर पे contact कर सकते हैं दोस्तों यहाँ पर जितने भी academy बताये गए हैं इन सब के पास hostel मौचूद है तो आप यहाँ पर रह कर training असानी से कर सकते हैं वैसे तो दोस्तों बिहार खेल में दूसे राज्यों से बहुत बीचे हैं लेकिन हाल की कुछ वर्सों से यहाँ पर भी हर फिल्ड के पलेर निकल रहा है और अपने राज्य का नाम उचा कर रहा है खेल दोस्तों आज का वीदिए आपको कैसा लगा हमें कमेंड में जरूर बता है jaar Old Cry तो आज लोगों कीए लेगे आ लाइक है उद्यूरों कर दे और दोस्तों आज कैनल को सास्काइब नहीं के तो प्लीज यार सस्काइब कर दें अच्छे जी वीडियो आप लोगों के लिए आता रहता हूं